तो गाइस कैसे आप सभी लोग? गाइस आज की जो मैं वीडियो लेके आया हूँ काफ़ी ज़्यादा खास और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। और ये वीडियो ना गाइस आपको जो बिगनर है और जो सीख चुके काम, वो उन दोनों के लिए ये वीडियो है, वो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट है। और उसमें ना मैं बहुत ज़्यादा शॉर्ट टर्म में आपको कलर को समझना सिखाऊंगा कि आपकी प्रॉब्लम भी आपकी दूर हो जाएगी, कि आपको लगता है कि मैं थोड़ा कलर मेरे को आता है लेकिन कॉन्फिडेंटली आपको पता नहीं होता कि मैं कितना कलर कर सकता हूँ या नहीं कर पाऊँगी। ये वीडियो देखने के बाद गाइस आपको जितने भी डाउट हैं वो सारे क्लियर हो जाएंगे। तो गाइस बेसिक रूल बताऊंगा मैं आज की वीडियो में कलर को समझने के लिए क्या क्या हमें चाहिए होता है, बेसिक रूल जो होते हैं वो क्या क्या लगाने होते हैं, तब जाके हम एक अच्छा कलर कर पाते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको सभी को पता होगा जो कलर की हमारी सेट कार्ड होती है उसमें हमें सबसे पहले जो पहला ही हम जो फ्रंट का जो ये पेज है वो ओपन करते हैं तो सबसे पहले हमें बेस कलर देखने को मिलते हैं। एक अच्छा कलरिस्ट बनने के लिए आपको ये सब आना ही चाहिए गाइस। और इसके ऊपर मैंने टोटली एक एक सेपरेट के ऊपर एक डेडिकेट वीडियो बनाई हुई है हर एक टॉपिक के ऊपर, आप जाकर देख सकते हैं। आज तो गाइस सबसे पहले आपको ना आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल कलर कोड आपको आने चाहिए जो हमारे एक से दस तक के बीच में होते हैं। ठीक है गाइस, अब मैं इसमें आपको सारे रीड करके नहीं दिखाऊंगा, वीडियो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगी। और आपको ये सारे लर्न होने चाहिए और आपको ये रट्टाफिकेशन नहीं होनी चाहिए कि मतलब नीचे से एकदम आप ऐसे सुनाओ, नहीं, आपसे ऐसे आपको ऐसे याद होनी चाहिए जैसे मैं बोलूँगा पाँच नंबर आपका बोलना है लाइट ब्राउन, मैं बोलूँगा नौ नंबर आपका बोलना है वेरी लाइट ब्राउन, बीच बीच में भी आपको प्रॉपर याद होने चाहिए। और एक अच्छा कलर करने के लिए जो आपको लगता है ना कि मैं डायरेक्ट ट्यूब से तो कलर कर पाता हूँ, मुझे प्री लाइटनिंग या फिर जो बोलते हैं हम ब्लॉन्डर यूज़ करके कलर करते हैं वो करने में मुझे दिक्कत आती है। मैं ऐसी ब्लीच से भी अगर ब्लॉन्ड, मैं अगर प्री लाइटनर से कलर कर रहा हूँ तो मैं सिर्फ ब्लॉन्ड तक कलर अच्छा आता है मेरा, मैं डिपॉजिट करता हूँ तो मेरा डिपॉजिट अच्छे से आ नहीं पाता। काफ़ी लोगों को क्या प्रॉब्लम होती है कि मैं डिपॉजिट तो करता हूँ, मेरी मेरे को मेरा डिपॉजिट मतलब ब्लॉन्ड ही रह जाता है और रिफ्लेक्शन कलर में आती ही नहीं है। जो फाइनल डिजायर रिजल्ट होता है ना वो प्रॉपर नहीं आ पाता। वो कब नहीं आ पाता? जब आपको अच्छे से अंडर कोट की नॉलेज ही नहीं होती गाइस। आपको पता होना चाहिए कि कौन से हेयर का कौन सा अंडर कोट लेवल होता है। एक से दस तक के हमारे हेयर के लेवल होते हैं, बेस लेवल, उनके अंदर के जो पिगमेंट होते हैं वो कितने डार्क है या वो कितने लाइट है, ये आपको पता होना चाहिए कि आप आठ नंबर की प्री लाइट कर रहे हो तो उसका अंडरकोट जो है येलो होता है। ठीक है, अगर आपके ऊपर छः नंबर के हेयर आते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि उसके अंदर कौन सा पिगमेंट की मात्रा ज़्यादा है, ऑरेंज की मात्रा ज़्यादा होती है। इसके ऊपर डेडिकेट वीडियो बनाई हुई है मैंने, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। दूसरा जो है हमारी सेट कार्ड में दी हुई होती है, पहला तो बेस कलर, दूसरा जो हमें हमें दिया होता है वो होता है रिफ्लेक्शंस। रिफ्लेक्शन आपको सारी याद होनी चाहिए। ये लोरियल मैट्रिक्स स्टिक्स वालों की है, बस स्टिक्स में पॉइंट से एट नहीं है, बाकी सेम है।
तो गाइस वेला हो गया, श्वार्ज़कॉफ हो गया, कुछ भी हो गया, आपको ये सारी रिफ्लेक्शन याद करनी होती है। वेला की अलग होती है, श्वार्ज़कॉफ की रिफ्लेक्शन नंबर अलग होते हैं। बाकी जो एस है उनका भी ब्लू ही होता है, वॉयलेट कोई येलो तो होगा नहीं, वॉयलेट इरिटेशन वॉयलेट ही होगा। आपको प्रॉपर ये रिफ्लेक्शन याद करनी होती है। और गाइस तीसरा जो पैटर्न है आपको कलर करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि कौन सी रिफ्लेक्शन कौन से रिफ्लेक्शन को एक दूसरे को न्यूट्रलाइज करती है, यानी कि कट करती है। पॉइंट सिक्स जो है पॉइंट सेवन को करती है, यानी कि रेड ग्रीन को करता है, ग्रीन रेड को करता है, ब्लू ऑरेंज को करता है, ऑरेंज ब्लू को करता है। Point three gold, point two violet, gold violet को करता है, वॉयलेट गोल्ड को करता है। आपको पता होना चाहिए कि अगर क्लाइंट के बालों पे कॉपर टोन ज़्यादा आ रही है तो आपको ब्लू जो पिगमेंट है वो यूज़ करना है। वो ब्लू हमारा कौन सा होता है, पॉइंट वन एस, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए कि आप कौन सी डेप्थ पे कर रहे हो। मान लीजिए क्लाइंट को आप हाईलाइट्स कर रहे हो और हाईलाइट्स करते टाइम आपके पास ऐसा मतलब केस बन गया कि उनके बालों पे जो अंडर कोट है वो सेवन लेवल का अंडर कोट आ रहा है, ठीक है, सेवन लेवल का अंडर कोट आ रहा है। अब आपको क्लाइंट को चाहिए ब्लॉन्ड कलर की हाईलाइट्स और सेवन लेवल का अंडर कोट आ रहा है। अब हमें दिक्कत क्या हो रही है कि इसमें अंडर कोट में ऑरेंज है, तो आपको जब Color Cutter की नॉलेज होगी आपको पता होगा कि ऑरेंज जो है वो न्यूट्रलाइज होगा ब्लू से, और आपको रिफ्लेक्शन की नॉलेज है कि ब्लू में ब्लू को रिफ्लेक्शन में एस बोला जाता है और वो पॉइंट वन होता है। तो आप क्या करोगे, कलर ट्यूब जो लोगे वो उसके हिसाब से लोगे कि ऑरेंज रिफ्लेक्शन कितनी आ रही है। अगर ऑरेंज रिफ्लेक्शन ज़्यादा आ रही है तो आपको लेना है सेवन पॉइंट वन थ्री, ठीक है। अगर ऑरेंज की रिफ्लेक्शन कम आ रही है तो आपको लेना है सेवन पॉइंट थ्री वन। अब आपको लग रहा होगा कि ब्रांड तो सेवन पॉइंट वन थ्री भी बना रहा है, सेवन पॉइंट थ्री वन भी बना रहा है, तो इसमें डिफरेंस क्या क्या है, ठीक है। मैंने क्या बोला, अगर ऑरेंज ज़्यादा आ रहा है तो आपको पॉइंट वन बीच में लेना है, अगर ऑरेंज कम आ रहा है, रिफ्लेक्शन कॉपर की कम आ रही है तो पॉइंट वन आपको पीछे लेना है। इसका मतलब क्या होता है कि देखिए गाइस, हर कलर ट्यूब में सिंगल नंबर का कलर ट्यूब भी होता है, दो नंबर के नंबर का भी कलर ट्यूब होता है, तीन नंबर डिजिट का भी नंबर कलर ट्यूब होता है। क्या होता है, सिक्स नंबर जो होता है इसमें ये दिखाया जाता है कि हंड्रेड परसेंट इसमें ट्रू टोन जो है सिक्स नंबर की है, डार्क ब्लॉन्ड की इसमें ट्रू टोन है। अब दो नंबर में क्या होता है कि इसमें दिखाया जाता है कि सिक्स नंबर जो है इसके अंदर वो सिक्सटी परसेंट हो गया। पॉइंट फोर क्या होता है हमारा कॉपर, कॉपर की जो रिफ्लेक्शन है इसके अंदर फोर्टी परसेंट हो गया, ठीक है। तीसरे वाले से हम इसको समझेंगे। देखिएगा इस सारा पैटर्न मैंने लिखा हुआ है कि आपको क्या क्या कलर में अच्छे से आना चाहिए। देखिए सिक्स पॉइंट थ्री फोर हो गया। अब सिक्स पॉइंट थ्री फोर में सिक्स नंबर कितना है हमारा, हमें पचास परसेंट मिल जाएगा, थर्टी परसेंट बीच वाला और ट्वेंटी परसेंट लास्ट वाला मिलेगा। अब इससे हम क्या समझ रहे हैं, देखो सिक्स नंबर जो हमारा डार्क ब्लॉन्ड है, ठीक है, डार्क ब्लॉन्ड होता है, ये पचास परसेंटेज है, ठीक है। तो यानी कि डेप्थ जो हमारी डार्क ब्लॉन्ड की रहेगी छः नंबर की। अब दो, ये जो दोनों चीज़ है हमारी, ये दोनों चीज़ हमारी रिफ्लेक्शन है। आगे वाला हमेशा रिफ्लेक्शन नहीं होता है, आगे वाला होता है बेस, आगे वाला बेस होता है जो हम मैंने ये आपको लिखवा रखे हैं। ये सारे सबके सेम होते हैं, वेला से और तो सब सबके सेम होते हैं, रिफ्लेक्शन थोड़ी शेड चेंज, नंबर अलग होते हैं ये, इसलिए इनको आईसीसी बोला जाता है, इंटरनेशनल कलर कोड, ठीक है। दोनों रिफ्लेक्शन हमें कौन कौन से, पहले हम ये समझेंगे। पहली रिफ्लेक्शन जो है हमारी वो है गोल्ड की, और जो दूसरी रिफ्लेक्शन जो है वो हमारी है कॉपर की, ठीक है। अब हम इसमें क्या समझेगा इसमें आपको बताता हूँ। देखो इसमें मैं आपको बोलूँगा कि मेरे पास सिक्स पॉइंट थ्री फोर है, तो इसके अंदर रिफ्लेक्शन जो है मुझे सबसे ज़्यादा किसकी दिखेगी? साफ सी बात है, जो थर्टी परसेंट है ज़्यादा रिफ्लेक्शन ट्वेंटी से, तो वो ही दिखेगी, तो बीच वाली रिफ्लेक्शन ज़्यादा दिखेगी। तो इसलिए मैंने बोला कि गो कॉपर उनके बालों में ज़्यादा आ रहा है ना, तो बीच वाला पॉइंट वन जो है इनके में एस वो ज़्यादा है, तो ज़्यादा है तो जितना ज़्यादा एस होगा ब्लू होगा उतना तो ऑरेंज को कट करेगा ना। अगर ऑरेंज कम है तो उस रिफ्लेक्शन को पीछे ले जाओ, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट पे, तो वो कम न्यूट्रलाइज करेगा। मतलब जितना रिफ्लेक्शन ज़्यादा है तो बीच में लो। इससे गाइस हम बोलते हैं मेजर माइनर टोन। बीच वाली जो टोन होती है वो होती है हमारी मेजर, सबसे लास्ट वाली होती है वो होती है हमारी माइनर, क्योंकि वो माइनर सा टिंट देती है। ये हमारी टिंट देती है, ये हमारी पूरी टोन देती है। ये प्रॉपर छः नंबर जो होता है हमारा शेड होता है, छः नंबर डेप्थ की कितना कलर आपको लिफ्टिंग देना है। सो गाइस आपको अच्छा हेयर कलर सीखने के लिए ये सारे पैटर्न जो है अच्छे से लर्न करने पड़ेंगे, और आगे भी मैं वीडियो लेकर आऊँगा, क्योंकि गाइस पता है ये अंडर कोट को ना इस वाले टॉपिक में मैं ऐड नहीं कर सकता, वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। अंडर कोट के ऊपर आपको डेडिकेट समझना है, मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा। ये उन्हीं के लिए अच्छा है जो कहते हैं कि मैं डिपॉजिट करता हूँ, मेरा डिपॉजिट वाला कलर प्रॉपर तरीके से आता नहीं है। वहाँ सारी गेम जो है वो अंडर कोट की होती है। इस क्लास में मैंने आपको सिखाया है कि आप लोगों को लगता है ना कि कलर सीखने के लिए मेरे को सारे बेस कलर भी याद है, रिफ्लेक्शन भी याद है, पर मुझे कल मेरे कलर में इम्प्रूवमेंट क्यों नहीं है। गाइस आपको याद करने से कुछ नहीं होता, आपको ना प्रैक्टिकली भी पता होना चाहिए कि, कि कौन सा कलर मैं कर रहा हूँ तो वो परसेंटेज उसमें कितनी है, कौन से अंडर कोट पे मैं कर रहा हूँ, कौन सा अंडर कोट के अनवांटेड टोन मेरे को न्यूट्रलाइज करनी है। अगर मेरे को रेड टोन ज़्यादा दिख रही है तो उसमें ग्रीन के कटर के पिगमेंट ऐड करो। आज की वीडियो में मैंने आपको बता दिया है कि आपको ये प्रॉपर लर्न होनी चाहिए, एक रट्टाफिकेशन के हिसाब से नहीं, एकदम अंडरस्टैंडिंग और अच्छे से समझ कर आपको ये लर्न करने हैं। सिर्फ लर्न ही नहीं करने हैं, आपको इसको समझना भी है कि seven point one three, seven point three one में क्या डिफरेंट है, आपको ये प्रैक्टिकली भी देखना है। आज का टॉपिक मैं यहीं पर ख़त्म करता हूँ, और प्रॉपर डेडिकेट वीडियो चाहिए इन सबके लिए मैं आगे भी लेकर आने वाला हूँ। तो गाइस मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.